हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है इस यूट्यूब वीडियो में। इस वीडियो के माध्यम से हमारा जो calculator है किस तरीके से काम करता है, आज एक छोटा सा मैं यहाँ पे सिंपल सा डेमो दूंगा। और ये डेमो नहीं है, ये एक्चुअली आज बाज़ार में जो हुआ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया या किसी भी स्टॉक के साथ, उसका एग्जांपल के तौर पे हम यहाँ पे एसबीआई का स्टॉक लिया हुआ है हमने। कल की क्लोजिंग थी 792, तो क्लोजिंग आफ्टर क्लोजिंग अगर किसी स्टॉक का प्राइस लाइक एसबीआई का प्राइस 792 का है, उसके बेसिस पे ये डेली वोलाटिलिटी डेली का लेवल बताता है और वीकली ब्रेकआउट जो होता है फ्राइडे के क्लोजिंग के बेसिस पे हम नेक्स्ट ब्रेकआउट लेवल देते हैं, देखते हैं कि अगर फ्राइडे को ब्रेकआउट फ्राइडे के क्लोजिंग के बेसिस पे फर्स्ट ट्रेडिंग सेशन जैसे मंडे था कल, ट्यूसडे, वेडनेसडे, किसी भी दिन बाई जोन में आ जाता है तो ट्रेंड रिवर्सल हो जाता है अपसाइड में उस वीक के लिए। तो ये आपका वीकली ब्रेक ब्रेकआउट जोन था और ये मंथली ब्रेकआउट जोन है। फर्स्ट अक्टूबर की जो क्लोजिंग है 796 का, उसके बेसिस पे इसका ब्रेकआउट लेवल सेवन एट हंड्रेड सेवनटीन के आसपास का है और ब्रेकडाउन लेवल 776 के नीचे का है। तो ये वीकली ब्रेकडाउन, मंथली ब्रेकडाउन और ब्रेकआउट लेवल है, ये वीकली ब्रेकआउट लेवल है। लाइक अब हम बात करते हैं जैसे कि फ्राइडे का ट्रेडिंग सेशन में 781 का क्लोजिंग है और उसके बेसिस पे वीकली ब्रेकआउट जो था 790.68 पैसे, मीन्स कि 791 रुपीज़ के ऊपर वीकली ब्रेकआउट। तो कल इसने 792 के ऊपर की क्लोजिंग दिया, मीन्स कि वीकली ब्रेकआउट हो गया। तो क्लियर कट अप ट्रेंड का सिग्नल ये दे चुका था वीकली बेसिस पे। और इसका इंपॉर्टेंट जो ट्रेंड रिवर्सल लेवल था आठ सौ बारह रुपये और आठ सौ बाईस रुपये, एट हंड्रेड ट्वेल्व का एक मेजर ब्रेकआउट लेवल था। ये टारगेट जब फोर अचीव हो जाता है तो ऊपर की तरफ चल पड़ता है। और जैसे फाइनल टारगेट 847, एक्सटेंडेड टारगेट 863, ये इंपॉर्टेंट टारगेट हो जाता है। और फिर अगर इसका अगर मान लेते हैं कि जैसे ब्रेकआउट हो गया है 790 के ऊपर, तो मेस्ट मेजर रेजिस्टेंस टारगेट 4 होता है और उसके बाद टारगेट फाइनल टारगेट और टारगेट 6 इंपॉर्टेंट जोन होता है। तो अब ये क्या होगा कि फाइनल टारगेट के आसपास और लोअर लेवल पे 812, ये एक रेंज बना करके चलेगा। इसके फाइनल टारगेट और टारगेट 5 और 4 के आसपास लो लेगा और ऊपर की तरफ चलेगा, ये वीकली बेसिस पे। इसी तरीके से डेली बेसिस पे जैसे ये स्टॉक ने जैसे कल ब्रेकआउट हो गया वीकली बेसिस पे, तो वीकली ब्रेकआउट हो चुका है, तो डेली बेसिस पे बाइंग जोन में ही जाने के पूरे चांसेस रहता है। और जैसे कि आज का ये आज के लिए लेवल है, जैसे कि 792 का कल के क्लोजिंग के बेसिस पे नेक्स्ट डे ट्रेडिंग सेशन जैसे 29 अक्टूबर था, उसके बेसिस पे ये 796, 798 के ऊपर क्लियर कट ब्रेकआउट था। मीन्स कि पहला बाई जोन और सेकंड टारगेट वन के ऊपर ब्रेकआउट हो जाता है और इसका इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस आठ सौ आठ सौ चार रुपये और आठ सौ आठ रुपये था। अगर आठ सौ चार पाँच के ऊपर चल पड़ता है तो ये इम्पोर्टेंट जो लेवल है 817 जो मंथली ब्रेकआउट भी है, और 817 के ऊपर चलता है तो 833। आज का स्टॉक का हाई देखेंगे एग्जैक्टली बंद हुआ है उसी 833 के आसपास और हाई जो लगा है 834.85 पैसे, तो एक रुपये के लिए और भी ऊपर चला गया, लेकिन मेजर जो टारगेट था इसका eight thirty eight thirty three point fifty पैसे। और इसका जैसे फाइनल टारगेट अगर यहाँ देखा जाए वीकली बेसिस पे टारगेट सिक्स है 837 और 847 फाइनल टारगेट है, ये मेजर, और इसको भी स्ट्रेच करता है तो 863 तक भी जा सकता है, लेकिन यहाँ के बाद कहीं ना कहीं रुकना चाहिए इस तरीके से वीकली बेसिस पे। अगर मंथली रेजिस्टेंस देखा जाए तो 863 है, 863 और एक्सटेंडेड टारगेट इस वीक का 863, मीन्स कि दोनों टारगेट कहीं ना कहीं मिल सकते हैं। और 31 तारीख हमारा लास्ट ट्रेडिंग सेशन है, फिर 1 नवंबर का जो लेवल होगा उसके बेसिस पे मंथली ब्रेकआउट और फ्राइडे के क्लोजिंग के बेसिस पे वीकली ब्रेकआउट हम निकालते हैं। तो इस calculator के बेसिस पे वीकली ब्रेकआउट हो गया है तो डेली बेसिस पे बाइंग जोन में वीकली ब्रेकडाउन हो गया है तो मन, उसमें डेली बेसिस पे sell level को देखना चाहिए। तो इस तरीके से हम डेली बेसिस पे लेवल निकाल के स्टडी करते हैं। सेकंड थिंग आप देखेंगे कि हमारा जो वीकली ब्रेकडाउन था 771 और मंथली ब्रेकडाउन था 776। अब आप देखेंगे इस स्टॉक का जो बॉटम बना है इस महीने का 772 के आसपास, ऑलमोस्ट जैसे हम बोलते क्या है कि अगर sell level के नीचे टारगेट वन भी टूटना जरूरी है तो ये बफर जोन है 776 और 763, ये बफर जोन है। इसीलिए हमने आज से 10 दिन पहले इस स्टॉक का एनालिसिस भी किया था कि ये every dip to buying opportunity है। वर्स्ट के सिनेरियो में 770 एक बॉटम बनना चाहिए और मेजर हम सपोर्ट ही ढूंढेंगे। और एग्जैक्टली 772 का 25 अक्टूबर का जो लो बना है यही बना है 772 का। तो ऑलमोस्ट ये जो लेवल एनालिसिस है क्लियर कट 100% काम करता है। किसी और स्टॉक का अगर हम लेवल निकालना चाहते हैं, जैसे कि आज ये कल के सारे स्टॉक का लेवल है, अब जैसे कि कोई भी X Y Z F and O के स्टॉकों का अगर हम देखते हैं जिसमें कोई अदर स्टॉक जैसे हीरो मोटर, हीरो मोटर का ही देखते हैं। हीरो मोटर का, हीरो मोटर का पहले लेवल एनालिसिस करते हैं, फिर चार्ट देखते हैं, क्योंकि चार्ट में मेरे को इसका भाव कुछ नहीं पता आज कहाँ बंद हुआ है, क्या हुआ है। लेकिन अगर हीरो मोटर को एनालाइज किया जाए तो 4911 के नीचे ये वीकली ब्रेकडाउन है और ये स्टॉक जो क्लोजिंग दिया है ट्वेंटी फिफ्थ का 4973, तो ब्रेकआउट लेवल 5035 के ऊपर है और इसका ब्रेकडाउन लेवल है 4911। तो इसने कल, कल ये स्टॉक गिरा था और लो भी बनाया अड़तालीस सौ छियानवे रुपया, लेकिन ब्रेकडाउन को बचाया है, मीन्स, मीन्स कि वीकली ब्रेकडाउन नहीं हुआ है और 5035 के ऊपर ब्रेकआउट होगा। तो 5035 अभी तक आया नहीं, मीन्स कि कल, कल पहला ट्रेडिंग सेशन था, 5035 के ऊपर वीकली ब्रेकआउट। तो अब ना ब्रेकडाउन है ना ब्रेकआउट है, तो इस केस में हम देखेंगे कि नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में किस तरफ जा रहा है। 4927 के ऊपर, फोर, फोर नाइन टू सेवन की क्लोजिंग है, उसके बेसिस पे 4965 और 4951 मतलब उनचास सौ पचास और उनचास सौ पैंसठ के ऊपर हम बाइंग करेंगे। अगर इसके ऊपर जाता है तो बाई करेंगे, वरना नीचे आता है तो उनचास सौ चार और अड़तालीस सौ नब्बे, फोर एट नाइन जीरो के नीचे सेल करेंगे। इसका इंपॉर्टेंट टारगेट 4850 होगा। अगर 4965 के ऊपर जाता है तो 5000 का होगा और 5000 के आसपास आ जाता है तो हमारा स्टॉप लॉस 4965 जो एंट्री प्राइस है वो होगा। अगर और डीपली स्टॉप लॉस लगाना चाहते हैं तो 4900 का स्टॉप लॉस होगा। क्यों? क्योंकि वीकली ब्रेकआउट 5035 के आसपास है। अगर 5000 के आसपास आ चुका है तो 5035 कटेगा तो ये क्लियर कट 5087, 5060 जा सकता है। तो ये आज के लिए, आज के लिए 5000 मेजर इंपॉर्टेंट टारगेट है, उनचास सौ पैंसठ के आसपास बाइंग जोन में आता है और 5000 के आसपास का ब्रेकआउट। अब हम इसको देखते हैं आज हुआ क्या एक्चुअली, अब इसमें एग्जैक्टली क्या हुआ है ये हमें नहीं पता, ये हमने एनालिसिस किया क्योंकि एसबीआई तो शुरू से रडार पे था। देखिए हुआ क्या, क्लियर कट हुआ है, ब्रेकडाउन हुआ है और ब्रेकडाउन जो है पाँच हज़ार उनचास सौ पैंसठ तो आया नहीं। देखो हाई बनाया क्या 4959, हमारा लेवल क्या था 4965। ये हमेशा टारगेट वन के ऊपर ही ब्रेकआउट होता है। कभी-कभी क्या होता है बाई जोन के ऊपर दिखा करके लोगों को ट्रैप करने की कोशिश करता है, इसलिए 15 मिनट के प्राइस को छोड़ने, छोड़ा जाना चाहिए या टारगेट वन के ऊपर जाए तो क्लियर कट रिवर्सल। अगर ये रिवर्स हो गया तो फोर फोर्टी नाइन हंड्रेड और फोर एट नाइन जीरो के नीचे सेल, और टारगेट क्या फोर एट फाइव टू। और फोर एट फाइव टू कट जाए, जैसे हमने बाई जोन के लिए एनालाइज किया था, फोर एट टू नाइन के आसपास का टारगेट। क्या लो लगाया, उसके भी नीचे गया और एक्सटेंडेड टारगेट जो फोर सेवन एट सेवन और फोर सेवन फोर फाइव, मतलब सैंतालीस सौ पचास रुपये के आसपास का लो लगता है और सैंतालीस सौ पचास रुपये लगभग यहाँ पे है। मीन्स कि फोर एट टू नाइन और four seven six eight exactly final target की तरफ रिवर्स करता है। तो सिंपल सा व्यू है। और फोर नाइन वन वन को भी कट गया, वीकली भी ब्रेकडाउन हो गया, डेली भी ब्रेकडाउन हुआ, तो क्लियर कट वहाँ से सौ सवा सौ रुपया इजीली ये फॉल कर गया। तो ये सिंपल से ये एनालिसिस करना होता है, इस calculator के बेसिस पे आप कर सकते हैं। ये calculator और ये सॉफ्टवेयर का जो सब्सक्रिप्शन है, दिवाली के लिए स्पेशल ऑफर चल रहा है, जो लोग इंटरेस्टेड हैं वो कॉल कर कांटेक्ट कर सकते हैं। एक्चुअली बहुत सारे लोगों का मैसेज आ रहा था कि दिवाली में कुछ ऑफर है तो आप बता सकते हैं, तो ये स्पेशल ऑफर मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ शेयर किया जाए। जो लोग इंटरेस्टेड हैं, जिनके यूज का है, वही कांटेक्ट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Happy Diwali. Second thing, disclaimer याद रखिएगा, ये लर्निंग वीडियो है, एक एजुकेशनल पर्पस से ही मैं वीडियो बनाने की कोशिश करता हूँ। लर्न कीजिए देन अर्न कीजिए।